बड़ी खबर आपको बता दूं कि rahul gandhi से ED की पूछताछ के खिलाफ Congress का प्रदर्शन। जी हां, नागपुर की सड़कों पर जुटे हैं सैकड़ों Congress कार्यकर्ता। Congress ने केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की है। Congress कार्यकर्ताओं ने पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी की। देखिए, हम आपको बता रहे हैं कि देश के अलग अलग हिस्सों में लगातार आज Congress कार्यकर्ताओं लगातार आज नारेबाजी कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। और इसी बीच ये नागपुर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर सैकड़ों की संख्या में Congress के कार्यकर्ता सड़कों पर आए। Congress ने केंद्र सरकार के खिलाफ जो कार्यकर्ता उन्होंने नारेबाजी की और पुलिस के साथ बदसलूकी भी की। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए किस तरीके से गेट पर चढ़ते हुए, लगातार तोड़ते हुए, कूदते हुए आपको Congress के कार्यकर्ता नजर आ जाएंगे। तस्वीरें नागपुर की है, जहां पर Congress की तरफ से प्रदर्शन किया गया। और यह भी हम आपको बता रहे हैं कि देश के अलग अलग हिस्सों से कुछ ऐसी ही तस्वीर आज सामने आ रही है, जहां पर Congress के कार्यकर्ता सड़कों पर उतरे, यहां तक कि धक्का मुक्की की, कई जगह बैरिकेडिंग भी तोड़ दी गई, बैरिकेड्स पे चढ़ गए, गेट्स पे चढ़ गए, लगातार कानून को हाथ में लेने की कोशिश की गई। और एक तरीके से जो प्रदर्शन वो कह रहे थे कि देखिए rahul gandhi की जो समनिंग हुई है गलत तरीके से की गई है, उसको लेकर यह प्रदर्शन किया जा रहा है। शांतिपूर्वक प्रदर्शन कहा जा रहा था, लेकिन कई जगह ऐसी तस्वीरें आई जब पुलिस कर्मियों के साथ ही धक्का मुक्की करते नजर आए Congress के कार्यकर्ता। और ये तस्वीरें हम आपको नागपुर से दिखा रहे हैं, जहां पर Congress के कार्यकर्ता सड़क पर नजर आए, बैरिकेडिंग को तोड़ते हुए, बैरिकेड्स के ऊपर चढ़ते हुए। और ये लगातार जो आप कह सकते हैं कि पुलिस बल के साथ या पुलिस के साथ धक्का मुक्की करते हुए भी Congress के कार्यकर्ता नजर आ रहे होंगे आपको टीवी स्क्रीन पर। और चले रजनीश का रुख कर लेते हैं। रजनीश, देखिए नागपुर में तो हंगामा हो रहा है, हम तस्वीरें दिखा रहे हैं, लेकिन आज ऐसी तस्वीरें हमने delhi से भी देखी। कितने लोगों को हिरासत में लिया गया था और अभी किस तरीके का माहौल है और कहां पर हैं आप इस समय मौजूद?
देखिए सुमित, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैं इस समय delhi के तुगलक रोड पुलिस स्टेशन के बाहर मैं मौजूद हूं और तुगलक रोड पुलिस स्टेशन के अंदर ही जो है वो केसी वेणुगोपाल, अधीर रंजन चौधरी और हरीश रावत और delhi प्रदेश अध्यक्ष अनिल चौधरी जो है डिटेन किए गए हैं। साथ ही कुछ समर्थक भी हैं। अभी अभी राजीव शुक्ला उनसे मिलने के लिए पहुंचे हैं, साथ ही गौरव गोगोई यहाँ पे आए हैं और रंजीता रंजन इस समय बाहर खड़ी हुई है। लेकिन किसी को भी बिना इजाजत जब तक अंदर से जो है वो कंफर्मेशन नहीं आ जाती, इसलिए किसी को भी अंदर नहीं जाने दिया जाता, चाहे वो राज्यसभा सांसद हो चाहे वो लोकसभा सांसद हो, कोई भी हो, किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं है। वहीं अगर दूसरी ओर मैं अगर बताऊं, डिटेनिंग की अगर मैं बात बताऊं सुमित, तो मेरी डीसीपी नई delhi जो अमृता है, उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि अभी तक आंकड़ा नहीं आया है, क्योंकि लगातार जो है वो डिटेनिंग का जो प्रोसेस है वो लगातार चल रहा है। हर जो है वो मिनट, हर जगह किसी ना किसी की डिटेनिंग हो रही है। तो अभी तक जो आंकड़ा साफ करना मुश्किल है, लेकिन बहुत से करीब 150 से 200 लोगों को कम से कम डिटेन जरूर किया गया है, जो सुबह से हम लोग देख रहे हैं। और ये आंकड़ा मैं आपको बहुत कम बता रहा हूँ, इससे आंकड़ा बहुत ज्यादा भी हो सकता है। लेकिन अलग अलग थानों में, जैसे फतेहपुर बेरी में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जो भूपेश बघेल है उनको रखा गया है। साथ ही दूसरे नेता फतेहपुर बेरी में है, कुछ लोगों को मंदिर मार्ग पुलिस स्टेशन में रखा गया है, कुछ लोगों को आईपी एस्टेट में रखा गया है और कुछ लोगों को यहाँ पे जहाँ पे मैं तुगलक रोड पे मौजूद हूँ यहाँ पर रखा गया है। जो मेरे सोर्स कंफर्म कर रहे हैं, जब तक rahul gandhi से पूछताछ पूरी नहीं हो जाती है, rahul gandhi को आज के लिए ED से भेजा नहीं जाता वापस घर पे, तब तक किसी भी नेता को जो है वो डिटेनिंग से फ्री नहीं किया जाएगा। क्योंकि एजेंसीज को, जो जांच एजेंसी है और delhi पुलिस है, उनको ऐसा लगता है कि अगर इनको पहले छोड़ दिया गया तो ये सड़कों पे आएंगे, इनके समर्थक आएंगे, नारेबाजी होगी, प्रोटेस्ट होगा और delhi की कानून व्यवस्था और ट्रैफिक व्यवस्था चरमरा जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए रजनीश हमको बता रहे थे तुगलक रोड थाने पर है और वो हमें बता रहे हैं कि देखिए जब तक डिटेन से छोड़ा नहीं जाएगा, जब तक कि rahul gandhi से क्वेश्चनिंग आज की पूरी नहीं हो जाती।
इसीलिए।
इसी बीच हमारे सारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, राहुल से पूछताछ और नागपुर में हंगामा। अब रुख कर लेते हैं रोहित का, वो भी ED दफ्तर पर मौजूद है। देखिए रोहित, हमने देखा कि rahul gandhi दूसरे राउंड की जो पूछताछ है उसके लिए ED दफ्तर गए, पूछताछ शुरू भी हो चुकी है। लगातार मीनाक्षी भी हमको बता रही थी इस समय क्या वहां पर हालात हैं और किस तरीके की सुरक्षा व्यवस्था की गई है ED दफ्तर के बाहर भी, और क्वेश्चनिंग जो होगी सेकंड राउंड की उसमें क्या कुछ पूछा जाने वाला है।